तो मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं आज का दिन का पहला मुकाबला जो कि श्रीलंका ए और इंग्लैंड लायंस के बीच में टेस्ट का मुकाबला है, उसको खेला जाना है। इंपॉर्टेंट मुकाबला है, हर एक प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करेंगे। पिछले बार भी हम लोगों ने कवर किया था और इसका एक मैचेस निकला था, ठीक है। उसमें कौन कौन से प्लेयर ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया था वो सारा कुछ मैं आपको यहाँ पर बताने वाला हूँ। और पिछले बार एक प्लेयर थे मैथ्यू फिशर नाम के, ठीक है, उनका केवल पाँच परसेंट सिलेक्शन था और कैसे हम लोगों ने क्लीन स्वीप किया था ये बताने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप खेले होगे तो आपको मालूम होगा, रेगुलर व्यूअर्स हो तो आपको मालूम ही होगा, ठीक है। चलो तो यहाँ पर हम लोग इसके मैच के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जल्दी जाकर के ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम आपके लिए वही रहने वाला है। इससे पहले मैंने एक वीडियो डाल रखा है senior women's one day trophy का, तो जरूर जाकर के चेकआउट करना, बहुत अच्छा खासा मैच है ये भी आपके लिए जाने वाला है। उसके बाद फिर ये अभी वीडियो आने वाला है, इसके बाद जैसे जैसे वीडियो आता जाएगा वैसे वैसे मैं आपको बताते जाऊँगा कि कौन कौन से मैचेस को हम लोग कवर करने वाले हैं, ठीक है। टी टेन वगैरह तो हम लोग कवर कर ही रहे हैं और ये सारे भी मैचेस हम लोग फॉलो करके चलने वाले हैं। तो चलो अभी के लिए डिस्कस कर ही लेते हैं, पहले प्लेयर का स्टैट्स वगैरह देख लेते हैं, फिर आते हैं तो फिर dream eleven पे टीम वगैरह क्रिएट बनाएंगे, ठीक है। देखेंगे किसको किसको अपनी टीम में आप लेकर के जा पा रहे हो। श्रीलंका ये टेस्ट के बारे में देखेंगे, इनके टीम में बहुत सारे प्लेयर है भैया, बहुत सारे प्लेयर है, ठीक है। अब कौन खेलेगा कौन सा बंदा नहीं खेलेगा ये कहना बहुत बड़ा मुश्किल है। वैसे मैं आपको सारे प्लेयर के स्टैट्स थोड़ा जल्दी जल्दी में बता दूंगा, डायरेक्टली मैं बताऊंगा किसको ट्राई करना है किसको ड्रॉप करना है, ठीक है। तो ये थोड़ा ध्यान रखना है। <coughs> जो इनका लास्ट वाले मैचेस खेला गया था उसमें कौन कौन से बंदे ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया था वो भी मैं आपको यहाँ पर बता दूंगा। एंजेलो मैथ्यूज मुझे अभी तक कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं लगा है। और बात रहा कि अगर अपने टीम में ट्राई करने का, तो इंग्लैंड लायंस की जो टीम है ना वो ज़्यादा कुछ खास टीम नहीं है, तो अभी के लिए मैं ज़्यादा प्रीफर इनको नहीं करने वाला हूँ। अब इसका फर्नांडो के ऊपर आते हैं तो ओके ओके पिक बनेगा, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। चरित असलंका के ऊपर आते हैं तो टेस्ट में इनका परफॉर्मेंस देखो, पाँच रन उनतीस रन जीरो विकेट और कुछ खास अभी तक मुझे नहीं लगा, तो आराम से ग्रैंड लीग में ही फोकस करो, वैसे खेलने के चांसेस इनके कम रहेंगे। लास्ट वाले मैच में कौन कौन सा बंदा खेला था अभी वीडियो में बने रहो, अभी मैं आपको एक एक करके सारा कुछ बताने वाला हूँ। उसके बाद चलेंगे ड्रीम पे, ठीक है। जब तक प्लेयर को समझेंगे नहीं डिटेल से तब तक हम लोग ड्रीम पे चलेंगे नहीं। लसित कोरसपुले के ऊपर आते हैं तो इनका भी देखोगे ना तो तैंतीस बत्तीस छियालीस इनका रिकॉर्ड रहा है, बट लास्ट वाले मैच शायद नहीं खेला था। नुवेंदु नुवेंदु फर्नांडो के ऊपर आओगे तो तीस सड़सठ बारह सात सौ, ठीक है, ये आपको अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिखेगा अगर ये बंदा खेलता है तो। ओसाडा फर्नांडो बहुत ही तगड़ा वाला प्लेयर है, लास्ट वाले मैच में भी धांसू वाला परफॉर्मेंस किया था, टेस्ट में ये आपको अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा, अपनी टीम में आप लेकर के जा सकते हो। पथुम नसिंका के ऊपर आते हैं तो टेस्ट में इनका जो परफॉर्मेंस है चौदह छः तेईस इकसठ तिहत्तर छियासठ छप्पन, कुल मिलाकर के परफॉर्मेंस वाइज आपके लिए अच्छा खासा पिक बन सकता है, अपने टीम में आप लेकर के जा सकते हो। सेवन डैनियल के ऊपर आते हैं तो आप यहाँ इनका ओ डी डी में जो परफॉर्मेंस देखोगे तो मुझे कुछ खास नहीं लगा, हालांकि अगर अपनी टीम में आप लेकर के जाना चाहते हो तो लेकर के जा सकते हो, बट अभी के लिए मैं ज़्यादा प्रीफर नहीं करने वाला हूँ इनको, ठीक है। उसके बाद आते हैं थनुका दबारे, मुझे कुछ खास नहीं लगा। Kusal Perera okay okay pick में रहेगा, वैसे खेलेगा ही नहीं, ये कम ही चांस है खेलने का। लहरू उदारा ओके ओके पिक, लेकिन तिरसठ चौंतीस और एक सौ छः लास्ट वाले मैच में भी शायद खेला था और परफॉर्मेंस बहुत ही लाजवाब दिया था और मेरे टीम में भी था, ठीक है, तो अपने टीम में लेकर के जाना। निशान मधुशंका इनका स्टैट्स वगैरह नहीं मिला है, वैसे खेलेगा भी नहीं। सदीरा समा विक्रमा खेलेगा भी तो आप ग्रैंड लीग में फोकस करना। अमसी डे सिल्वा लास्ट वाले मैच में ठीक ठाक परफॉर्मेंस कर गया था, लेकिन एवरेज रिकॉर्ड है, ध्यान रखना। दुष्मंता चमीरा के ऊपर आते हैं तो ये तो बंदा बहुत ही तगड़ा वाला बॉलर है, आपको बताने की जरूरत नहीं है, खेलेगा तो हंड्रेड परसेंट अपनी टीम में रखना, वैसे लास्ट वाले मैच नहीं खेला था, ठीक है।
लक्षण संदाकन के ऊपर आते हैं तो ये आपको बैटिंग बॉलिंग दोनों अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा, ज़्यादा परफॉर्मेंस वाला प्लेयर नहीं है। लक्षिता मारा सिंह है अभी के लिए नहीं मुझे मालूम है। लसित इमल्डनिया बहुत तगड़ा वाला प्लेयर, और लास्ट वाले मैच में मैंने बताया था आपको कि किस लेवल का ये बंदा है, किस क्यों ट्राई करना है इसे, सारा कुछ मैंने आपको बताया था, तो इस बार भी इनको ड्रॉप नहीं करना है, अपनी टीम में लेके जाना, ठीक है। मिलान रत्नायके मुझे कुछ खास नहीं लगा। Nuwan Thushara okay okay pick रहेगा। प्रमोद मधुसन के ऊपर आओगे तो ज़्यादा कुछ खास प्लेयर है नहीं, ठीक है। तो ये सारे जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैंने आपको देखो वैसे यहाँ पर मैंने सारे रिसेंटली परफॉर्मेंस हर प्लेयर के लिख रखे हैं, ठीक है, लेकिन मैं डायरेक्टली बता दे रहा हूँ किसको ट्राई करना है किसको ट्राई नहीं करना है। प्रवीण जय विक्रमा खेलेगा तो हंड्रेड परसेंट मैं अपनी टीम में लेके जाऊँगा, बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है इनको। Siran Fernando okay okay pick में आएगा। उसके बाद आते हैं Vishwa Fernando, okay okay pick में ये भी आएगा, ज़्यादा कुछ खास नहीं है। इसी विजय सुंदरा आ, कुछ खास पिक नहीं है इनका। दुष्मंता हेमंता कुछ खास नहीं है। देखो मैं सारे प्लेयर का स्टैट्स बता रहा हूँ और थोड़ा जल्दी जल्दी कम टाइम में बता दे रहा हूँ। देखो आपको लग रहा होगा थोड़ा वीडियो जल्दी जल्दी में ले चल रहा हूँ, because इसलिए ले चल रहा हूँ ना कि वीडियो लंबा ना हो और आपको जानकारी सारा कुछ मिल जाए। जनित जनित लियांगे का देखोगे तो कुछ खास स्टैट्स नहीं, निपुण धनंजय कुछ खास नहीं है। सहाना रचेंगे ओके ओके पिक में आता है। चमिका करुणरत्ने खेलेगा तो फिर शायद अपनी टीम में प्रेफर कर सकते हो, बट अभी के लिए नहीं। Chamindu Vijay Singhe okay okay pick, ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद आता है यहाँ पे धनंजय दलक्षण, बहुत तगड़ा वाला प्लेयर, बैटिंग बॉलिंग दोनों करना हुआ जानता है और अपनी टीम में हंड्रेड परसेंट लेके जाना। देखो उनतीस रन दो विकेट, बत्तीस रन तीन विकेट अगर खेलता हुआ दिखेगा तो। कमिंदु मेंडिस लास्ट वाले मैच खेल गया था, परफॉर्मेंस वाइज बहुत अच्छा खासा प्लेयर है। सुमिंदा लक्षण कुछ खास नहीं। Dunith Wellalage okay okay pick. Kanishka Anujala कुछ खास पिक नहीं मुझे लगा है, लेकिन खेलेगा तो फिर शायद आप प्रीफर कर सकते हो। तो दोस्तों मैंने जो भी उनके तरफ से इंपॉर्टेंट प्लेयर थे सारे प्लेयर के बारे में मैंने डिटेल्स आपको समझाया है, अभी तक तो आपको समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आ रही है तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, because subscribe नहीं करोगे तब तक आपको समझ में आएगा ही नहीं किसको ट्राई करना है किसको ड्रॉप करना है। तो ये तो बात हो गया श्रीलंका के बारे में। अब हम लोग चलते हैं इंग्लैंड के बारे में डिस्कस करने, इंग्लैंड लायंस, ठीक है। अब इनके टीम में ये सारे प्लेयर हैं, ठीक है। अब किसको किसको अपनी टीम में आप लेकर के जा सकते हो, किसको ड्रॉप करना है, सारा कुछ हम लोग यहाँ पे देख के चलने वाले हैं। तो चलो आते हैं इनके प्लेयर के स्टैट्स वगैरह देखते हैं। जो लास्ट वाला मैच हुआ था उसके इसके बाद हम लोग डिस्कस करेंगे। Ben Duckett wicket keeping section देखोगे कुछ खास पिक नहीं है, लेकिन बंदा जब चलेगा ना तो बहुत तगड़ा वाला चलेगा, ठीक है। डोमिनिक सिबली कुछ खास नहीं है। हैरी ब्रुक के ऊपर आते हो तो यहाँ पे देखोगे तो सतहत्तर अट्ठासी सॉरी चौरासी छप्पन एक सौ एक, बहुत तगड़ा वाला कैप्टन बनाना आप इनको, ठीक है। अपने स्मॉल लीग हो या फिर ग्रैंड लीग की टीम हो, कुछ भी हो, आप कैप्टन बना सकते हो आराम से। Keaton Jennings okay okay pick में आएगा। उसके बाद आते हैं जेम्स रू, इनको मैं लास्ट वाले मैच में बोला था कि ट्राई करना, बहुत तगड़ा वाला प्लेयर बन सकता है आपके लिए। लास्ट वाले मैच में परफॉर्मेंस भी अच्छा खासा कर गया था, अपनी टीम में आप लेके जा सकते हो। सैम बिलिंग्स मुझे कुछ खास नहीं लगा, लेकिन प्लेयर वाइज बहुत अच्छा खासा प्लेयर है, कैप्टन विकेट कीपर बहुत तगड़ा वाला। सैमुअल कुक को मैंने रखा था अपने पिछले वाले मैच में और अच्छा खासा पॉइंट दिया था, सौ डेढ़ सौ पॉइंट दे दिया था तो, और मेरी टीम का कैप्टन भी था, तो प्लेयर वाइज बहुत अच्छा है। क्रेग ओवरटन शायद खेलेगा नहीं, लेकिन खेलेगा ना आंख बंद करके कैप्टन इसको करना है, ठीक है। सैम कॉर्नर्स के ऊपर आते हैं, मुझे कुछ खास नहीं लगा है। डैन लॉरेंस खेलेंगे तो फिर मेरे टीम में रहेंगे। ऑली डिविंसन को मैं लेकर के जरूर जाऊंगा। Will Jacks तो बहुत तगड़े वाले प्लेयर है, इनको तो अंडरस्टिमेट करने वाली बात ही नहीं है। इनको तो ड्रॉप करने के बाद देखो, अगर अगर आपको लगता है कि मैं जल्दी बता रहा हूँ, एक एक प्लेयर के बारे में नहीं समझा रहा हूँ, तो लास्ट वाले जो इस, इसी के ऊपर मैंने एक वीडियो और डाला था जब इसका पहला मैच था, तो आप जाकर के वो वीडियो चेकआउट कर सकते हो। डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक उस वीडियो का डाल दूँगा, ठीक है।
तो ये देख लेना। और अभी मैं समझाऊंगा कि जब इनका रिसेंटली जो मुकाबला खेला गया था उसमें प्ले, प्लेयर ने किसने परफॉर्मेंस किया था। लियाम पीटरसन वाइट के बारे में मैंने बताया था दोस्तों आपको कि बहुत तगड़ा वाला ये प्लेयर है और लास्ट लास्ट वाला जो मैच खेला था उसमें भी ये बहुत तगड़ा वाला परफॉर्मेंस किया था। तो दोस्तों ये मैंने समझा दिया, ठीक है। अब मेरा काम था आपको समझाना, मैंने समझा दिया। अब जो लास्ट वाला मैचेस खेला गया था उसमें कौन कौन से बंदे ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया था वो चलो देख लेते हैं। तो गाइज ये वाला मैच ड्रॉ हुआ था, सबसे पहले तो ये देख लो, ठीक है, ये मैच ड्रॉ हो गया था। सबसे पहले बैटिंग की थी श्रीलंका की टीम, ठीक है, उसमें कौन कौन से बंदे ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया था यहाँ देखो। निशान मधुशंका मैंने बताया है कुछ खास इनका स्टैट्स नहीं था, यहाँ पर बंदा फ्लॉप है। ओसाडा फर्नाडो इक्कीस रन का यहाँ पर पारी खेल रहा है। नोवेंदु <coughs> फर्नाडो सत्रह रन का बहुत खासी हो रखा है भाई, मैनेज कर लेना थोड़ा। निपुण धनंजय पंद्रह रन का स्कोर कर रखा है, कैप्टन इस टीम का, लेकिन कुछ खास प्रदर्शन नहीं है। सदीरा समय विक्रम है, यहाँ पर आपको तैंतालीस रन का बंदा पारी खेलता हुआ दिख रहा है। सहान अरचिंगे फ्लॉप है, यहाँ पे दुनित वेलालेज कुछ नहीं कर रहे, लक्षित मनासिंघे नहीं कुछ कर रहे, अंसी डे सिल्वा यहाँ पर कुछ नहीं कर रहे, मतलब यहाँ से कोई खास प्लेयर आपको नहीं दिख रहा है, ठीक है। बैटिंग सेक्शन पे आपको एक ही बंदा दिख रहा है, वो सदीरा समीरा विक्रमा आपको दिख रहा है मतलब स्कोर करते हुए, ठीक है। अब इनके सेकंड इनिंग में थोड़ा बैटिंग का देख लेते हैं कि क्या परफॉर्मेंस था। अब यहाँ पे देखो दो सौ इकतालीस रन का बंदा पारी खेल गया, कौन? निशान मधुशंका। बहुत ही अनरोचक चार सौ बाईस बॉल खेला है बंदा, मात्र चार छक्का पच्चीस चौका मारा है, बहुत तगड़ा वाला पारी खेल गया ये। तो निशान मधुशंका को आप ट्राई कर सकते हो। ओसाडो फर्नाडो तो मैंने आपको बताया था कि अपनी टीम में लेकर के जाना है। लक्षिता मानासिंघे तिहत्तर बना रहे हैं, अस्सी नोवेंदु फर्नाडो बना रहे हैं, बहुत तगड़ा वाला ये सारे प्लेयर है, इनके टीम में भरे पड़े हैं। निपुणा निपुण धनंजय का देखो तो कैप्टन आपको मतलब ये कैप्टन इस टीम का और एक सौ अट्ठाईस रन का पारी खेल रहा है। हालांकि यहाँ पे सदीरा समा विक्रमा फ्लॉप हो गए थे, बाकी यहाँ नीचे से कोई खास प्लेयर नहीं आपको देखने को मिलने वाला है। अब इन, अब इनके बॉलिंग डिपार्टमेंट थोड़ा देखते हैं कि बॉल विकेट कौन निकाला भैया, ठीक है। मिलन रत्नायके यहाँ पर एक विकेट इनको मिल रहा है। अमसी डे सिल्वा को यहाँ पर तीन विकेट मिला है। लसित इमलडनिया मैंने लास्ट वाले मैच में भी बोला था कि इनको ट्राई करना। लक्षिता मारा सिंह बैटिंग बॉलिंग दोनों करना जानते हैं, ऑलराउंडर प्लेयर है, <coughs> इंपॉर्टेंट है अपने टीम में लेके जाना। दुनित वेलालेज और ससन सहान रचिंगो को यहाँ पर एक विकेट मिला, दुनित वेलालेज को जीरो विकेट मिला, पाँच ओवर में डाला है बंदा, ठीक है। तो यहाँ से जो बॉलिंग वाला सेक्शन से आपको जो इंपॉर्टेंट दिख रहा है वो है अमसी डे सिल्वा, लसित इमलडनिया, ठीक है। और लक्षित माना सिंह को तो हम लोग लेकर के जाएंगे ही जाएंगे। उसके बाद आते हैं जो इनके सेकंड इनिंग में बॉलिंग डिपार्टमेंट था उसमें किसको विकेट मिला। लसित इमलडनिया को यहाँ पर विकेट नहीं मिला, यहाँ पर किसको विकेट मिल गया? मिलन रत्नायके को, और दो विकेट मिला है लक्षिता मानासिंघे को, और एक विकेट मिला है अमसी डे सिल्वा और दुनित वेलालेज को फिर से यहाँ पर विकेट नहीं मिला है। तो ये तो बात हो गई प्रॉपर श्रीलंका ए के बारे में। अब हम लोग इंग्लैंड लायंस के बारे में बात करते हैं कि प्लेयर कौन इनके तरफ से स्कोर कर रहा है। एलेक्स लीज आपको ट्राई करना ही करना है। हासिब हमीद बिल्कुल भी ड्रॉप नहीं करना है। टॉम हेंस लास्ट वाले मैच में बहुत तगड़ा वाला ये परफॉर्मेंस कर गया, एक सौ अट्ठारह रन का बंदा पारी खेल गया। टॉम एबल को मैंने रखा था पिछले वाले मैच में, लेकिन ये बंदा कुछ खास नहीं कर पाया। जॉस बहानन आपको बयालीस रन का पारी खेलता हुआ दिख रहा है, सोलह जैक हेंस, बाईस जैमी स्मिथ बनाते हुए दिख रहे हैं, ठीक है। इकतालीस देखोगे तो लियाम पीटरसन वाइट, तिरपन आपको मैथ्यू फिशर बनाते हुए दिख रहे हैं, और फिर यहाँ पे देखोगे तो कुछ खास नहीं है। अब सेकंड इनिंग में थोड़ा बैटिंग इनका देखते हैं, ठीक है।
तब आपको अच्छा ढंग से समझ में आएगा। एलेक्स रीज एक रन बना रहे हैं, हसीब हमीद पंद्रह, बीस टॉम हेंस, और नीचे देखोगे तो संतावन जॉस बोहानन, तैंतालीस जैक हेंस, जैमी स्मिथ उनचालीस, पच्चीस रन आपको लियाम पीटरसन वाइट, ठीक है। तो यहाँ से ज़्यादा कोई बैटिंग सेक्शन से आपको ऐसा नहीं है कि जो प्लेयर आपको हमेशा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख रहा है। अब बॉलिंग डिपार्टमेंट देखते हैं। पाँच विकेट मैथ्यू फिशर, तीन विकेट लियाम पीटरसन वाइट, एक wicket Tom Abell, <coughs> Jack Carson zero wicket और एक विकेट सैम कुक को मिला, ठीक है। तो ये ध्यान रखना, विकेट को निकाल रहे हैं Matthew Fisher, Liam Peterson White, Sam Cook भी अच्छा खासा बॉलर है, इसको ध्यान रखना भाई, ठीक है। अब आते हैं इनके जो दूसरे जो बॉलिंग डिपार्टमेंट है उसमें किसको किसको विकेट मिला सेकेंड इनिंग में। सैम कुक को यहाँ पर विकेट नहीं मिला, मैथ्यू फिशर को यहाँ पर विकेट नहीं मिला, लियाम पीटरसन यहाँ पर तीन विकेट निकाल गए, चार विकेट यहाँ पर किसको मिल गया, जैक कार्सन को, एक विकेट मिला टॉम एबल को। तो यह ध्यान रखना कि कौन कौन से बंदे ने क्या क्या परफॉर्मेंस किया है। लास्ट वाले मैच को भी मैंने दिखा दिया। अब आते हैं ड्रिल टीम के ऊपर, ठीक है। अब तो मैंने समझा दिया, अब आपको समझ में आ गया होगा। अब अच्छी सी टीम बनाते हैं, देखते किसको अपनी टीम में आप लेकर के जा पा रहे हो और किसको ड्रॉप कर पा रहे हो। मैंने सारे अच्छे से समझाने का आपको प्रयास किया है। विकेट कीपिंग सेक्शन से निशान मधुशंका आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, तो चाहते हो तो जेमी स्मिथ को भी लेकर के जा सकते हो। एक तो विकेट कीपिंग करेगा, पहले प्लस बैटिंग भी अच्छा खासा करता हुआ दिखेगा। जॉस बहानन भी आपके लिए अच्छे खासे पिक बन सकते हैं। अभी के लिए मैं प्रीफर इनको थोड़ा नहीं करने वाला हूँ। सदीरा समा विक्रमा को मैं नहीं लेकर के जाऊँगा, ठीक है। आते हैं बैटिंग सेक्शन पे। हासिब हमीद, एलेक्स लीज, ओसाडा फर्नांडो अपनी टीम में लिख लो। नुंदो फर्नांडो भी आपके लिए अच्छे खासे पिक बनेंगे। लास्ट में डिस्कस करेंगे कि इनको रखना है नहीं रखना है, ठीक है। और यहाँ से जैक हेंस भी आपके लिए अच्छे खासे कर, कर सकते हैं, लेकिन ग्लैंडिंग रोटेट करो। ऑलराउंडर सेक्शन पे आता है लियाम पीटरसन वाइट सबसे इंपॉर्टेंट। निपुण धनंजय को ट्राई कर सकते हो, बट अभी के लिए मैं नहीं करूँगा। टॉम हेंस को रखूँगा मैं अपनी टीम में। एबल को चाहते हो ट्राई करना तो कर सकते हो, बट अभी के लिए मैं प्रीफर नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, because ज़्यादा बॉलिंग ही नहीं कर रहा था बंदा, ना बैटिंग को ढंग से कराया जा रहा था। यहाँ से मैं लसित मल्डनिया, मैथ्यू फिशर और एल माना सिंघे तीनों इंपॉर्टेंट है, मैं लेके जाऊँगा। जैक कार्सन को मैं लेके जाऊँगा, अमसी डे सिल्वा को लेके जाऊँगा, ठीक है। बाकी यहाँ से मुझे और कोई खास प्लेयर नहीं दिख रहा है, ठीक है। यहाँ से दुष्मंता चमीरा तो खेलेगा ही नहीं। तो ये सारे जो बंदे थे मैंने अपनी टीम में रख लिए, इसी हिसाब से मैं टीम बनाऊंगा। अगर ये बन, अगर यही सारे प्लेयर आपको इस मैच में भी खेलते हुए दिखते हैं तो फिर मेरे इन्हीं में से किसी न किसी प्लेयर को मैं यही टीम मेरी रहेगी। और बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन का कि मैं कैप्टन किसको करूँगा, तो लियाम पीटरसन वाइट मेरे टीम के कैप्टन रहेंगे। वाइस कैप्टन के ऊपर थोड़ा आप सोच विचार कर सकते हो, ठीक है। या तो आप यहाँ से एल माना सिंघा को कर दो जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पिक है वाइस कैप्टन की, बैटिंग बॉलिंग दोनों करेगा। या फिर आप लसित मेल्डनिया को कर सकते हो, या फिर मैथ्यू फिशर हैं यहाँ पे, ठीक है, इनको भी आप बना सकते हो। अब जो भी होगा वो मैं आपको telegram पे final team दे दूंगा। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नया ट्रिक वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखें दोस्तों, जय हिंद।